हेलो दोस्तों, मेरा नाम है शंकर, आप देख रहे हैं AK technical Shankar. क्या आपके घर में भी कुछ इसी तरीके से ख़राब बोतलें पड़े रहती हैं? तो इस वीडियो में इन ख़राब बोतल को हम यूज में लेना बताएंगे। तो ये तीनों बोतल कांच की है, तो पहले इसे हमें धोना होगा बहुत अच्छी तरीके से। तो मैं इसे सोडे से बहुत अच्छे तरीके से धो लेता हूँ, उसके बाद ही हम इसमें कुछ प्रोजेक्ट बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इसे अच्छी तरीके से धो लेता हूँ, उसके बाद आपको आगे का प्रोसेस बताता हूँ। तो यहाँ पर मैं इसे डंडे से यहाँ पे अंदर की साइड धो लेता हूँ। उस पर मैंने कपड़ा बांध लिया छोटा सा और चाकू से इस तरीके से कुछ इसका स्टिकर मैं छुटा दे रहा हूँ। तो यहाँ पर ये बहुत अच्छी तरीके से सूख चुका है। तो मैं इसे अभी अपने स्टूडियो में लेके चलता हूँ और इसे हम प्रोजेक्ट बनाने के लिए यूज में लेते हैं। तो यहाँ पर हम स्टूडियो में आ चुके हैं। तो यहाँ पर ये बोतल है, बहुत अच्छे तरीके से हमने साफ़ कर दिया था और आपने वीडियो में पहले ही देखा था कितना गंदा हुआ था। यहाँ पर मैंने RGB light ले लिया है, वो भी तीन लिया है, तीन बोतल है तो तीन ढक्कनों में कुछ इस तरीके से यहाँ पर लगाएंगे अंदर। यहाँ पर मैं कुछ इस टाइप से यहाँ पर मैंने RGB light को यहाँ पर रख लिया है और मैंने अंगूठे से पकड़ कर और यहाँ पर मैं शोल्डर से उसके लेगों पर गर्म कर दे रहा हूँ। लेग जब गर्म हो जाएगा तो वो अंदर अपने आप ही है वहाँ पर फिक्स हो जाएगा, कुछ इस तरीके से फिक्स हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं तीनों ढक्कनों में कुछ इसी तरीके से यहाँ पर RGB light को फिक्स कर ले रहा हूँ। तो यहाँ पर ये भी फिक्स हो चुका है और अपना जो ढक्कन है बचा के रखना है शोल्डर से, नहीं तो इसी तरीके से ये गल जाएगा। यहाँ पे मेरा थोड़ा सा गल गया है तब पर भी चलेगा। तो यहाँ पर ध्यान देना है आपको। तो यहाँ पर मैं इन लेगों को थोड़ा सा मोड़ देता हूँ, सोल्डिंग करना होगा इस पर। तो यहाँ पर मैं कुछ इस तरीके से तीनों पर इसे हमें यहाँ पर हमें कनेक्शन करने के लिए वायर की ज़रूरत होगी। तो इस वाले वायर को मैं यूज में नहीं ले रहा हूँ, यहाँ पर मैं इस वाले वायर को यूज में ले रहा हूँ जो कि पंखे की छत्तीस नंबर का तार है, जो कॉपर वायर है, इसे फैन वाइंडिंग के लिए यूज में लिया जाता है। तो मैं इसी का यूज कर रहा हूँ। आपके पास दूसरा वायर रहेगा उसका यूज कर सकते हैं, तो मैं इसी का यूज इसमें कर रहा हूँ। तो यहाँ पर मैंने दो तार को कुछ इस तरीके से मोड़ लिया है और यहाँ पर मैं इसे सैंड पेपर से रफ कर ले रहा हूँ क्योंकि इसके ऊपर इंसुलेटर लगा रहता है। माचिस की तिल्ली से भी इसे जलाकर हटा सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसे हटा चुका है। उसके बाद यहाँ पर हम सोल्डिंग कर ले रहे हैं कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पर मैंने दोनों वायरों पर सोल्ड कर दिया है। यहाँ पर मैं अच्छे तरीके से इसे सोल्डिंग कर दे रहा हूँ। तो यहाँ पर ये सोल्ड हो चुका है। तो वीडियो में आपको दिख ही रहा है। यहाँ पर मैं RGB के लाइट पर भी माइनस वाले पे और प्लस वाले पर दोनों पर सोल्डिंग कर दे रहा हूँ, तभी हमारा जो वायर है इस पर अच्छे तरीके से सोल्ड हो पाएगा। तो यहाँ पर मैं इसे सोल्ड कर दे रहा हूँ माइनस प्लस दोनों में, तो कोई भी किस में भी कनेक्ट हम कर दे रहे हैं। उसके बाद यहाँ पर बीच वाला है, बीच वाले पर भी हम पहले सोल्डिंग कर लेते हैं, तभी ये सोल्ड हो पाएगा। पहले हमें चेक भी करना होगा कि माइनस प्लस कौन सा है। तो यहाँ पर मैं चेक करने के लिए मोबाइल का बैटरी ले लिया हूँ। तो यहाँ पर मैं इसे दोनों वायरों में एक प्लस वाला दे देता हूँ, एक माइनस वाला। चेक करके दिखाता हूँ आपको। यहाँ पर ये लाइट ब्लिंक कर रही है। जो रेड वाला है वो प्लस है और जो ब्लैक वाला है वो माइनस है। ऊपर वाला जो है वो प्लस है। तो यहाँ पर मैं इसे प्लस में कनेक्ट कर दे रहा हूँ और ये वाला माइनस था तो मैं इसे माइनस में कनेक्ट कर दे रहा हूँ। तो कुछ इसी तरीके से आपको पता करना होगा कि माइनस प्लस कौन है। तो यहाँ पर तीसरा वाला मैं करने वाला हूँ, इसे भी हमें चेक करना होगा कि माइनस प्लस कौन सा है। तो यहाँ पर मैं इसे भी चेक कर ले रहा हूँ। तो यहाँ पर प्लस वाला हमें मिल चुका है, माइनस वाला भी मिल चुका है। यहाँ पर मैं इसे भी सोल्डिंग कर लेता हूँ। तो यहाँ पर जो प्लस वाला था ये है, प्लस वाले में मैंने यहाँ पर कनेक्ट कर दिया इसे आसानी से। इसमें जब आप सोल्डिंग किए रहोगे तो बहुत आसानी से ये सोल्ड हो जाएगा। तो यहाँ पर वीडियो में ही आपको पता चल रहा होगा। तो यहाँ पर माइनस वाला भी मैंने RGB के माइनस पे कलेक्ट कनेक्ट कर दिया है। यहाँ पे इसे वर्क करने के लिए, चलाने के लिए चार्जर का यूज कर रहा हूँ। तो यहाँ पर नोकिया का चार्जर मैंने ले लिया, ये प्लस वाला ये माइनस वाला है। तो यहाँ पर ब्लू वाला है वो प्लस है और जो वाइट वाला है वो माइनस है। तो यहाँ पर हम सोल्डिंग कर ले रहे हैं दोनों वायरों पर। तो यहाँ पर सोल्डिंग यहाँ पर हो चुका है। आप रांगा बहुत अच्छी तरीके से लगाएंगे तभी ये सोल्ड हो पाएगा, अगर थोड़ा रांगा लगाएंगे तो सोल्डिंग नहीं होगा। तो यहाँ पर मैं प्लस वाला जो था ब्लू वाला मैं प्लस में कनेक्ट कर दिया हूँ RGB के, और जो माइनस वाला था वाइट वाला वहाँ पर RGB के माइनस वाले पे कनेक्ट यहाँ पर मैं कर दिया हूँ। यहाँ सिंपल सी इसकी वायरिंग है। तो वायरिंग यहाँ पर कंप्लीट हो चुकी है पूरा। और इसे हमें बोतल में आपको लगाकर दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर ये तीन बोतल है, शीशे, ये शीशे की बोतल है ये। तो यहाँ पर मैं इसे फिक्स कर दे रहा हूँ और यहाँ पर मैं चार्जर बोर्ड में लगाकर आपको दिखा दे रहा हूँ। तो ये किस तरीके से वर्क कर रहा है। यहाँ पर ये बहुत अच्छी तरीके से वर्क कर रहा है। यहाँ पर लाइट जल रहा है, थोड़ा कम पता चल रहा है, अभी लाइट बंद करके आपको दिखा देता हूँ। देखो अभी कितने अच्छी तरीके से वर्क कर रहा है, इसका लाइट बहुत ही ज़्यादा है। तो यहाँ पर पानी मैंने इसमें नहीं डाला है, आपको पानी भी डालकर दिखाऊंगा कि किस तरीके से ये वर्क करता है या किस तरीके से ये दिखता है। तो यहाँ पर मैं पानी भी इसमें डाल दे रहा हूँ। तो पानी डालने के लिए मैंने कुछ यहाँ से कुछ ऐसा प्लास्टिक ले लिया है, आपको जैसा पा-, पानी डालना है वैसे डाल सकते हैं, कुप्पी हो या कुप्पी से भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास था लेकिन मिल नहीं रहा है, तो यहाँ पर मैं इसी से काम चला ले रहा हूँ। तो यहाँ पर मैं इसे पूरे बोतल को भर चुका हूँ और सेम वही प्रोसेस था, तो मैं आपको नहीं दिखाया। यहाँ पर मैं इसे सब फिक्स कर दिया, चार्जर को भी लगा दे रहा हूँ और लगा कर आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर पानी में कुछ इस तरीके से दिख रहा है। तो आप कमेंट करके ज़रूर बताना कि पानी वाला बेस्ट था या जो बिना पानी वाला।
तो यार ये बहुत ही अच्छा लग रहा है। आप चाहे कहीं अलमारी में या कहीं टीवी के ऊपर या कहीं बेंच पर, मेज पर इसे कहीं भी रख सकते हैं, जो कि देखने में बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगेगा। वो आपके ऊपर डिपेंड करता है पानी डाले या नहीं डाले। तो यहाँ पर मैंने पानी भी डाल के दिखा दिया और बिना पानी का भी दिखा दिया। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं ऐसे अमेजिंग वीडियो बनाता रहता हूँ। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।